पेस्ट के जग नंगस में हमजुद है लगबग 8 किलोमेटर पर कुर्खेडा पुली स्टेशन है यहां लगबग बीच का एरिया है इस रोड का बीच का पोर्शन है यहां से कुर्खेडा 8 किलोमेटर दूर है और पीछे का पुली स्टेशन 7 किलोमेटर दूर है अब हम बात करते हैं नकसलवाद पर नकसलवाद और आतंकवाद आखिर ये क्या है नकसलवाद और आतंकवाद में साम्यता क्या है नकसलवाद और आतंकवाद यहां दोनों सरकारी यंत्रना से लड़ने वाला संगठन है जबकि यह संगठन केवल देश के जवानों को शहीद करते हुए आ रहा है अभी तक के जितनी भी हमने जवान शहीद हो रहे है अभी जैसा कि आप मेरे पीछे की जो जो घटना घटी है एक माई को एक माई के दिन महारास्ट दिन के दिन यह घटना को अंजाम दिया गया है लगबग साड़े बारा बजे के समय इस घटना को अंजाम दिया गया था और यह घटना जो घटी थी इस गटना में 15 जवान शहीद हुए थे और एक खाज की जो वहान था जो प्रेवेट वेहिकल था जिस वेहिकल से यह जवान जा रहे थे वो जवानों का जो वेहिकल लेके जा रहा था वो एक जो ड्राइवर था जिसको दादू नाम से जाना जाता है वो लड़का भी इस घटना में शहीद हुआ है लगबग वो प्राइवेट वहान का जो चालक था वो भी शहीद हुआ है और 15 जवान शहीद हुए है अब हम बात करते हैं पुल्वामा हमले के बारे में पुल्वामा हमले के दिन लगबग हमारे देश के 42 जवान शहीद हुए थे पुल्वामा की घटन के अंडर में कमी कश्मीर है उस जगह का जो इलाका है वहां के जितने भी आतंग वाट के जो गटना संगतनाओं के जो अट्डे है उन्हें उन्होंने वीसायल के से याने एर फोर्स के माद्याम से उन्होंने उद्वर्स्त कर दिया, उन्हें नेस्तनाबूत कर दिया, ऐसा उन्होंने कहा था, वो P.O.K. के इनके बारे में, अब हम बात करते हैं, जो की यह जो घटना है, यह हुई है, नकसल वादियों ने की हुई घटना है, और इसमें 366 के जवान, जो बटालियन के जवान है, वो 15 जवान शईद हुए है, अब यह जो जवान शईद हुए है, इसको लगबग आज हम जहाँ, जिस दिन अभी जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, आज पास तारीक है, पास तारीक याने एक तारीक को यह घटना हुई है, और यह लगबग चार दिन का समय बीद चुका है, चार दलम चार कंपनी उसके खिलाफ में उन्हों ने मामला दर्च की वह यह खटना स्वाब में उटता कि यह घठना अन्जाम कि अब सब्तर्ता के परदानमंत्री जब करते हैं तो स्टर्ध सर्कार का है कि मैं ने निश्ता नहीं कर दियाatega । आर्भी अवी जे खड़े हैं महारास्ट सरकार क्या कर रही है महारास्ट सरकार ने की तरफ से अभी तक के मान्निय मुख्य मंत्री जो इस राज्य के गुरो मंत्री भी है उनके तरफ से अभी तक के कोई बयान आया नहीं है और ना ही उन्होंने कोई अभियान छेड़ा हुआ है आज पाच दिन 366 Battalion के 15 जवान शेहिद हुए कि जिनकी जवानों की ऐसी स्थिति है जिनकी पतनिया चार महने की गर्भवती हैं किसी के बच्चे दो साल के हैं किसी के माभाबूड़े हैं किसी की बहुत सारी जिन्मेदारिया है ऐसे कई जवान जो थे अब मुझे एक बात यहां मैं दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि जब हमारे देश के प्रधान मंत्री ने श्रीलंका में जो बं धमाके हुए थे तो श्रीलंका को हमारी intelligent bureau की agency ने बताया कि आपके देश में बं धमाके होने वाले हैं तो क्या हमारे राज्य की intelligent agency है वो क्या इन सारी चीजों से वाकिफ नहीं होती या उन्हें यह पता नहीं होते कि क्या होने वाला है घटना एक ऐसी ह में जो घटना घटी हुई है इस पर अभी तक के कोई भी यह नहीं हुआ है धानवरा के SDPO केवल इस पर जाज कर रहे हैं ऐसे हमें अभी पुलिस से ही जानकारी दी गई है आज आपके सिटी नागपूर में आई हूँ और आप मुझे देख रहे हैं सिर्फ कोई नहीं है क्या यह देश का बविश्य हो सकता है मैं कैमरामेन निलेश पशीने के साथ निशान भाई